Hey friends welcome you on Siddharth live और आज एक और जबरदस्त हम लेकर आ गए हैं वीडियो RF AND MICROWAVES के ऊपर। आज का ये जो वीडियो है यहाँ पर हम करने वाले हैं रिव्यू इस ब्रांच का कि ये ब्रांच कैसी है। पहली बात तो आप देख लीजिए IIT Kanpur की ब्रांच है ये। दूसरी बात है यहाँ पर क्या होने वाला है, हम जो डाउट्स हैं हम वो सारे कवर्ड करेंगे इस ब्रांच से रिलेटेड। सेकंड चीज बताना चाहूंगा, आप हमारा Telegram और FB पे जरूर ज्वाइन कर लें और अपने जूनियर्स को और अपने बैचमेट्स को जरूर सजेस्ट कर दें। जो भी गेट की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत फायदेमंद होने वाला है, तो प्लीज आप ये काम कर दें। तो अब इस ब्रांच के बारे में हम लोग एक छोटी-छोटी चीजों के बारे में जानते हैं। हम देखते हैं इस ब्रांच में क्या-क्या डिग्री में स्टूडेंट कर सकते हैं परस्यू। तो यहाँ पर एक M.TECH डिग्री है, एक MS रिसर्च डिग्री है, इसके साथ साथ पीएचडी भी होता है जिसमें डायरेक्ट पीएचडी और रेगुलर पीएचडी है। इसके साथ साथ इस ब्रांच में एडमिशन लेने के लिए आपको मिनिमम 6.5 सीजीपीए चाहिए या फिर आपका होना चाहिए 60%। इन दोनों का अगर आपका है तो आप इस ब्रांच के लिए एलिजिबल होते हो। ये ब्रांच का जो डिपार्टमेंट है ये इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के अंदर लगता है। कौन-कौन सी ब्रांचेस यहाँ पर एडमिशन ले सकती हैं? तो सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन एक ऐसी ब्रांच है जो इस ब्रांच के लिए एलिजिबल है। कट ऑफ्स की बात करेंगे तो अप्रॉक्सीमेटली 703 इस साल का लास्ट कट ऑफ था इस ब्रांच का। क्लास स्ट्रेंथ की बात करेंगे तो लेस देन 10 रहती है, मतलब एक अप्रॉक्सीमेटली नंबर नहीं दिया जा सकता। इस समय जो कट ऑफ मतलब जो बच्चे हैं वो 7 हैं और जो मास्टर ऑफ रिसर्च में बच्चे होते हैं वो 2-3 होते हैं। इस समय जो प्रेजेंट स्ट्रेंथ है वो 2 है। अटेंडेंस की बात करेंगे तो अटेंडेंस का कोई लोड नहीं है, अभी जो है वो क्लास ऑनलाइन चल रही है, बहुत ज़्यादा कोई फैकल्टी कुछ कहता नहीं है। आपको बता दूं यहाँ पर जो अभी IIT Kanpur के अंदर फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर 4 सब्जेक्ट मिलते हैं, जिसमें 3 सब्जेक्ट आपके डिपार्टमेंट के होते हैं और एक सब्जेक्ट आपको दूसरे डिपार्टमेंट का आप चूज कर सकते हो। तो आप इस यहाँ पर सीएस वगैरह का मशीन लर्निंग वगैरह चूज कर सकते हो अगर आपको कोडिंग कंपनीज में जाना है। आज का मेन पर्पस है जो इलेक्ट्रॉनिक मैग्नेटिक वेव्स होती हैं उनकी पढ़ाई करना। वीएलएसआई का एक एंड ब्लॉक पार्ट होता है जिसको बोलते हैं ट्रांसमीटर, रिसीवर, एंटीना, इनके बारे में हम लोग यहाँ पर पढ़ाई करते हैं। हम लोड और प्रेशर की बात करेंगे तो IIT Kanpur के अंदर specially compare to other IITs बताता हूँ, इस ब्रांच में प्रेशर बिल्कुल नहीं है, लोड बहुत कम है। यहाँ के प्रोफेसर्स बहुत हम्बल और बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। एग्जाम्स अभी जो ऑनलाइन हो रहे हैं उनमें मैं आपको बता दूं, यहाँ पर ओपन बुक एग्जाम हो रहे हैं, क्लोज बुक एग्जाम हो रहे हैं जिनमें कैमरा ओपन रखना पड़ता है, और जो प्लेटफॉर्म का यूज होता है वो अभी जूम हो रहा है, जूम हो रहा है, क्लासेस भी इसी पे हो रही हैं, एग्जाम भी इस पर हो रहे हैं।
असाइनमेंट्स की बात करूँ तो असाइनमेंट मिलते हैं, पर ऐसा नहीं है दिन भर असाइनमेंट मिलते रहते हैं। असाइनमेंट मिलते हैं, आप अगर आप लेट हो जाओ तो प्रोफेसर चिल हैं, कह देंगे आराम से सबमिट कर दो, बट ये हर ब्रांच के लिए लागू नहीं होता, सिर्फ इस ब्रांच के लिए है। प्लेसमेंट्स यहाँ पर होने वाला है हंड्रेड परसेंट, सारे बच्चों का प्लेसमेंट यहाँ पर एमटेक में तो स्पेशली हो जाता है। पहली बात तो जो इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट है आईआईटी का वो बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। यहाँ का मोस्ट बच्चा प्लेस होता ही होता है आईआईटी कानपुर का। ज़्यादा से ज़्यादा कंपनी जो आती हैं वो तो इंडिया की आती हैं और अब्रॉड की भी बहुत सारी मतलब फॉरेन कंपनीज भी आती हैं। यहाँ पर जो मोस्ट प्लेसमेंट होने वाला है वो आपकी सेमीकंडक्टर कंपनीज में होता है, जिसमें वीएलएसआई का भी जो मोस्ट ऑफ द प्लेसमेंट है वो सेमीकंडक्टर में ही होता है, जिसमें मेनली कंपनी कौन सी होगी, क्वालकॉम हो गई, आपकी माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स हो गई, सैमसंग हो गई, इसके साथ साथ इंटेल हो गई, जिनके पैकेजेस करीब करीब 20 लाख से ऊपर रहते हैं। मतलब इनमें आपको बहुत ज़्यादा प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटी है। और आपको बताऊं, कोर कंपनी जो रेडियो फ्रिक्वेंसी की कोर कंपनी है उनमें जॉब थोड़ा सा मुश्किल है, बट नील नहीं कहेंगे, उधर भी अपॉर्चुनिटीज आती है। जैसे कौन कौन सी हो गई, क्वालकॉम हो गई, टेक्सास इंस्ट्रूमेंटेशन हो गई, इसके साथ साथ सीमेंस हो गई। ये कंपनीज थोड़ी आरएफ की कोर कंपनीज हैं। पैकेजेस की बात करें तो यहाँ पर जो एवरेज पैकेज मिलता है वो 13 से 15 का मिलता है, बट जो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को पैकेज मिलता है वो 15 से ज़्यादा ही मिलता है। इसके साथ साथ मैं अपने पर्सनल 2-3 सजेशन देता हूं कि जो वीएलएसआई जो ब्रांच है उसी की तरह आरएफ भी बहुत बेहतरीन ब्रांच है, जिसका प्लेसमेंट सेमीकंडक्टर या चिप डिजाइन कंपनीज में होता है, ठीक है, हाई पैकेज में। लोगों का मानना यह है कि अगर आईआईटी कानपुर में आपको अगर चूज करना है तो लोग सबसे पहले वीएलएसआई को चूज करते हैं, फिर एसपीकॉम को चूज करते हैं, फिर कंट्रोल को चूज करते हैं, फिर रेडियो फ्रिक्वेंसी को चूज करते हैं, ठीक है। बट मैं आपको बताऊं जो रियल ट्रुथ है वो काफ़ी डिफरेंट है, क्योंकि एसपीकॉम में जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है वो बहुत ज़्यादा हैं, जिससे वहाँ पर प्लेसमेंट्स थोड़ा सा कम हो जाता है। इसलिए आप RF radio frequency microwave branch को प्रेफरेंस दे सकते हो। आशा करता हूं आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। टेलीग्राम ऐप पेज को ज्वाइन कर लें, बने रहें, जुड़े रहें, देखते रहें Siddhartha Live Siddhartha Shukla के साथ। नमस्कार।